फ्रेंड्स, आप सभी व्यूवर का मेरे चैनल पर स्वागत है। आ, ये देखिए मैरीगोल्ड के प्लांट है। आज मैं मैरीगोल्ड के केयर के बारे में ही बता रही हूँ कि विंटर सीजन में मैरीगोल्ड की केयर कैसे करें। आ, सबसे पहले तो बता दूँ फ्रेंड्स, मैरीगोल्ड के जो प्लांट होते हैं आ, कई कलरों और कई वैरायटी में देखे जा सकते हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं। देखिए ये जो प्लांट होते हैं easy to grow, low maintenance, बिल्कुल हार्डी प्लांट होते हैं। कहीं भी लगा दीजिए, कटिंग करके ये प्लांट चल पड़ते हैं, लग जाते हैं इजी वे से। अगर इसकी केयर के बारे में बात करें, सबसे पहले अगर इसकी मिट्टी के बारे में बात करें तो फ्रेंड्स मैरीगोल्ड के जो प्लांट होते हैं, कोई भी मिट्टी में आप इसे लगा दें तो ये प्लांट ग्रो कर जाते हैं। इसलिए आप इसे कोई भी मिट्टी में लगाइए या मिट्टी या फिर आप वेल ड्रेन सॉइल भी ले सकते हैं, इस प्लांट के लिए उपयुक्त है, वो भी आप कर सकते हैं। या फिर आपके पास जो मिट्टी अवेलेबल है उसमें आप लगा सकते हैं। आ, इसके बाद अगर इसके सनलाइट की बात करें तो इस प्लांट को लॉट्स ऑफ सनलाइट की आवश्यकता पड़ती है। यानी कि आप कह सकते हैं कि आप इसे ऐसी जगह का चुनाव करें लगाने के लिए इस प्लांट को जहां इस पर धूप मिले, कम से कम सात आठ घंटे की धूप मिलना ही चाहिए इस प्लांट की ग्रोथ के लिए, और बहुत सारे फूल देखना चाहते हैं तो इसलिए इस बातों का ध्यान रखें। आ, इसके बाद आ, इस प्लांट की ग्रोथ के लिए ग्रोथ अच्छी हो तो कौन सा फर्टिलाइज़र डालें वो भी मैं बात करूंगी। फ्रेंड्स, इसमें आप आ, अगर फर्टिलाइज़र की बात करें तो इसमें आप पंद्रह दिन में आप आ, गोबर की खाद डालिए, आप चाहे तो एनपीके भी डाल सकते हैं। एक हाल ही फ़िलहाल में मैं वीडियो बनाई हूँ कि मैरीगोल्ड में किस तरह से ब्लूमिंग ले सकते हैं, उसमें दो फर्टिलाइज़र बताई हूँ, वो आप यूज कर सकते हैं। वीडियो आप ज़रूर देखिए। आप गोबर की खाद यूज करिए या फिर आप एनपीके एनपीके भी यूज कर सकते हैं। ट्वेंटी दस ट्वेंटी का वो आप यूज करिए। ट्वेंटी यानी कि ट्वेंटी नाइट्रोजन, दस यानी कि पोटासियम और ट्वेंटी यानी कि फास्फोरस वाले आप एनपीके ले सकते हैं। या फिर आप डीएपी भी यूज कर सकते हैं। आपके अगर गमले बड़े हैं तो पंद्रह डालिए, दस पंद्रह दाने डाल सकते हैं अपने मैरीगोल्ड के प्लांट में। अगर छोटे हैं तो अपने गमले के अनुसार डालिए, छोटे हैं तो आप चार पाँच डा दाने डालिए।
क्योंकि ज़्यादा फर्टिलाइज़र भी आपके प्लांट को ख़राब कर सकते हैं, इसलिए इस बातों का ध्यान रखें। मिट्टी की बात हो गई, सनलाइट की भी बात हो गई, फर्टिलाइज़र की बात हो गई। अब इसके डिजीज़ के बारे में बात करें तो फ्रेंड्स, इस प्लांट में, मैरीगोल्ड के प्लांट में ज़्यादातर एफिड और माइट्स देखे जा सकते हैं। इस स्थिति में आप इंसेक्टिसाइड सॉप का छिड़काव करिए, बिल्कुल इजी वे से, आ, या फिर नीम ऑयल का छिड़काव आप अपने प्लांट पर कर सकते हैं। इससे ही आपके प्लांट स्वस्थ रहेंगे, हेल्दी रहेंगे। और अगर इसके, इस प्लांट को लगाना चाह रहे हैं तो सबसे आप इस प्लांट को दो तरीक़ों से लगा सकते हैं, इस सीड के माध्यम से और ये कटिंग के माध्यम से। दोनों तरीके से आपके प्लांट इजी वे से ग्रो करेंगे। आ, कहीं से भी आप एक अच्छे ब्रांच को कट कर लीजिए और गमले में लगा दीजिए तो वो कटिंग आपके लग जाएँगे। और अगर सीड की बात करें तो कहीं भी आपके अगर प्लांट में सीड वगैरह सूख जाते हैं गेंदे की फूल, तो उसका सीड इकट्ठा कर लीजिए और इस सीड के माध्यम से भी आप ग्रो कर सकते हैं। वो भी आपके सीड दो सप्ताह में ही सीड अच्छी तरह से जर्मिनेट हो जाएँगे और दोनों तरीक़ों से आप मैरीगोल्ड के प्लांट को लगा सकते हैं। आ, इसके बाद फ्रेंड्स अगर बात करें इस प्लांट में बहुत सारे फूल आए तो क्या करें, तो फ्रेंड्स जहाँ से भी आपके फूल सूख जाएं तो वहाँ से आप कट करते रहिए। जहाँ से भी आपके प्लांट फूल सूखते रहें तो वहाँ से आप कट करते रहिए। इससे आपके ये फ़ायदे होंगे कि बहुत वहाँ से नए ब्रांच आएंगे और बहुत सारे ब्रांच आएंगे तो बहुत सारे ब्रांच पर कलियाँ भी देखे जा सकते हैं। इसलिए इस बातों का ध्यान रखें। मैं लगभग सभी बातें इस प्लांट के बारे में बता चुकी हूँ। एक बातें और बता दूँ फ्रेंड्स, अगर आप इस प्लांट से लंबे समय तक फूल पाना चाहते हैं तो आप क्या करें, आ, इस सूखे पत्ते, सूखे फूलों को आप काटते रहें और ओवर वाटरिंग ना करें, क्योंकि ओवर वाटरिंग के कारण भी आपके प्लांट ख़राब हो जाते हैं मैरीगोल्ड के प्लांट। इसलिए इस बातों का ध्यान रखें। अगर आपके मन में कोई और भी क्वेश्चन हो मैरीगोल्ड के बारे में तो आप कमेंट बॉक्स में हमसे पूछ सकते हैं। Thank you.